Devrani jethani जब एक थाली में खाते हैं तो हम लोग अक्सर ये सोचते हैं कि कहीं मैं ज़्यादा ना खा लूँ और मेरी जेठानी भाभी कम ना खा ले। तो इसलिए मैं मैं और ये आपस में खाना डिवाइड करते रहते हैं कि भाभी आप इतना खाओ, मैं इतना खाऊं। ये है ना आपस का हम लोग का प्रेम होता है। तो बहुत अच्छा लगता है, जैसे बहन बहन बचपन में झगड़ा करते थे ना खाते टाइम कि तुमने ज़्यादा खा लिया, मैंने कम खा लिया, तो यहाँ अपोजिट है, यहाँ तुमने कम खाया मैंने ज़्यादा खाया। तो गाइस बहुत मज़ा आता है। और यहाँ पे देवर जी सबके लिए पकौड़ी तल रहे हैं, भाभी भैया सबके लिए। तो यहाँ पे सब टाइप का पकौड़ी पकौड़ी है जिसमें केला, आलू, बहुत सारी वैरायटीज है गाइस। तो यहाँ पे मेरे जेठ जी का फेवरेट पकौड़ी, भाभी का फेवरेट पकौड़ी। तो सुबह सुबह हम लोग तल रहे हैं। अब पकौड़ी तलने के बाद मेरा किचन उचन बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। मैं किचन उचन क्लीन करने के बाद गई नहाने, नहा कर भैया के लिए cold coffee, vanilla cold coffee बनाया, जिसका रिकॉर्डिंग मैं बिल्कुल नहीं कर पाई क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा उस समय बिजी चल रही थी। अचानक से लाइन कट गया था और भैया बहुत मस्ती से खा रहे हैं। और अचानक हम लोग का प्रोग्राम बना कि हम लोग अब मंदिर जाएंगे। तो गाइस इसके बाद नहाने के बाद हम लोग है ना मंदिर के लिए रेडी हुए शाम को, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा सा मंदिर था तो भाभी को मंदिर घुमाने के लिए उनके देवर जी ने रेडी किया और हम लोग दे, Devrani jethani निकल गए मंदिर घूमने के लिए। तो गाइस साथ में कैसा भी जगह हो, कुछ भी हो, साथ में बहुत मज़ा आता है घूमने में। तो यहाँ पे हमारा रिकॉर्डिंग हमारे पति देव कर रहे हैं, पता नहीं उन्हें कहाँ से सुध बुद्धि आ गई, मैंने कुछ नहीं बोला था ये रिकॉर्डिंग करने के लिए। और सबसे ये बात है कि हमारी मोबाइल है ना ऑफ हो, हो गई थी रास्ते में, तो हमने ना बहुत सारा रिकॉर्डिंग नहीं किया। यहाँ पे हमने परसा हम मैं हम और भाभी दोनों मिलके है ना दुर्गा माँ को चढ़ाने के लिए चुन्नी, मेकअप का सामान, प्रसादी, लड्डू बहुत कुछ खरीदा, नारियल ओरियल भी खरीदा। तो हमारे यहाँ तो ये है ना घंटी है ना इस मंदिर की बहुत ज़्यादा ऊंची थी, किसी से बज नहीं रही थी। तो ये अपने भतीजा को बोले कि लाओ मैं तुम्हें ऊपर उठा लेता हूँ, तो भाभी जी से भी नहीं बज रही थी। तो मैं बोली क्या भाभी जी उठवा दूँ क्या देवर जी से, तो भाभी जी हंसने लगी। <laughs> हम लोग का आपस में मजाक चल रहा था। यहाँ पे बहुत मज़ा आया गाइस, बहुत अच्छा लगा, दिल को सुकून मिला पूजा पाठ करके। तो बहुत अच्छा लगता है जब पूरा परिवार एक साथ मिलजुल के पूजा करते हैं, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। उसके बाद हम लोगों ने दुर्गा माँ का आशीर्वाद लिया। यहाँ दुर्गा माँ है ना।
ये वैष्णो देवी का बिल्कुल ये मंदिर टू कॉपी बना हुआ है और ऊपर भैरव बाबा हैं, हम लोग है ना भैरव बाबा का आशीर्वाद लेने गए। यहाँ पे सब लोग मिलजुल के प्रसाद खाया, तो भाभी सब किसी को प्रसाद दी। उसके बाद हम लोग ऊपर भैरव बाबा के पास गए जो बहुत ऊंचाई पे था, सीढ़ी था, सीढ़ी चल के यहाँ के बाद मेरा मोबाइल ऑफ हो जाता है गाइस। फोटो खिंचवाया, उसके बाद हम लोग रेस्टोरेंट गए, वहाँ पे हम लोग चाय पिया, बिस्किट खाया, मोमो खाया, बहुत रात भर घूमे और 10 बजे 12 बजे रात को घर आए गाइस। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? तो मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती।